दोस्तों आज के indian missile Series के वीडियो में मैं आप लोगों को भारत के द्वारा डेवलप किए जाने वाले और एक भविष्य के मिसाइल के बारे में बताऊंगा। फिलहाल इस मिसाइल के बारे में कोई भी ज्यादा जानकारी नहीं है क्योंकि ये टोटली अंडर डेवलपमेंट है। दोस्तों मैं यहाँ पे N A S M S R missile के बारे में बता रहा हूँ, मतलब D R D O के under developed naval anti ship missile short range, जो कि एक पचपन किलोमीटर प्लस रेंज कैटेगरी के helicopter launch anti ship missile होने जा रहा है। दोस्तों मिसाइल के बारे में सबसे पहले जानकारी साल दो हज़ार अठारह में लोकसभा में तब के डिफेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के तरफ से दिया गया था। उन्होंने अपने बयान में उस दरमियान डेवलप किए जाने वाले कुछ मिसाइलों का जिक्र किए थे, जिनमें N A S M S R जैसे मिसाइलों का भी जिक्र था। पर इसके बाद साल दो हज़ार बीस में डिफेंस एक्सपो के दरमियान मिसाइल के प्रोजेक्ट के बारे में डिटेल जानकारी आया और जानकारी के मुताबिक ये भी माना जा रहा है कि संभावित इसके कुछ और भी वेरिएंट हो, क्योंकि मिसाइल के नाम के अंत में जो एस आर है उसका मतलब है Short Range, जबकि माना जा रहा है कि भविष्य में इसके लॉन्ग रेंज, इंटरमीडिएट रेंज या फिर मीडियम रेंज मिसाइल भी बन सकता है। D R D O के बयान के मुताबिक ये जो naval anti ship missile short range है ये तीन सौ अस्सी किलोग्राम के आसपास के वजन के मिसाइल होगा, जबकि इसका रेंज मिनिमम पांच किलोमीटर और मैक्सिमम पचपन किलोमीटर तक हो सकता है। मिसाइलों के इस्तेमाल इंडियन नेवी के सी किंग हेलीकॉप्टर और एम एच सिक्सटी आर जैसे हेलीकॉप्टरों में करने का इरादा बनाया जा रहा है, जबकि अगर सी किंग हेलीकॉप्टरों को देखा जाए तो ये फिलहाल अपने रिटायरमेंट के एज में आ चुका है और भविष्य में इसे रिप्लेस करने के लिए एम एच सिक्सटी हेलीकॉप्टरों को खरीदा जा रहा है। एम एच सिक्सटी हेलीकॉप्टरों में कॉन्ग्सबर्ग के नेवल स्ट्राइक मिसाइल और सी वेनम जैसे मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि इसके अलावा मार्ट ई आर जैसे मिसाइल भी इसमें इस्तेमाल होता है, जिसका रेंज करीब करीब सौ किलोमीटर है। इवन दोस्तों एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इंडिया के ये जो नेवल एंटीशिप मिसाइल है इसके लॉन्ग रेंज वर्जन डेढ़ सौ किलोमीटर तक हो सकता है, जो कि भविष्य में इंडियन नेवी के हेलीकॉप्टर लॉन्च हर तरीके के मिसाइलों के आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम होगा। D R D O की तरफ से मिसाइल के बारे में कुछ अन्य जानकारी को भी पब्लिक किया गया है और ऐसे जानकारी के मुताबिक ये मिसाइल सौ किलोग्राम के वॉरहेड को कैरी कर सकेगा और इसका लंबाई तीन हज़ार छह सौ मिलीमीटर और डायमीटर करीबन तीन सौ मिलीमीटर का होगा। ये सॉलिड रॉकेट मोटर का इस्तेमाल करेगा और ये मार्क जीरो पॉइंट एट के रफ्तार से ट्रैवल करने में सक्षम होगा। रिपोर्ट के मुताबिक हेलीकॉप्टरों के द्वारा इन मिसाइलों को इक्यानवे मीटर से लेके तीन किलोमीटर के ऑल्टीट्यूड में से दागा जा सकता है, जबकि इसके क्रूजर ऑल्टीट्यूड मतलब मिसाइल के उड़ान भरने का क्षमता वाला ऑल्टीट्यूड पंद्रह मीटर से लेके पांच मीटर के टर्मिनल फेज में होगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।